हाय नमस्कार दोस्तों, फिर से आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस नई वीडियो में। मैं राजकुमार और आप देख रहे हैं rightguide YouTube channel. Finally दोस्तों बात करने वाले हैं बहुत ही अच्छी अपडेट के बारे में, जो कि दो हज़ार इक्कीस से चौबीस सेशन वाले जितने भी कैंडिडेट हैं उन सभी लोगों का एग्जाम हुआ था, जो कि रिजल्ट अभी घोषित कर दिया गया है, जो कि आपको कितना पासिंग मार्क लाना है, आपका कितना नंबर आया है ऑनर्स में, सब्सिडरी में, कंपोजिशन में, सो आप पास कर पाएंगे। यहाँ पे बहुत से लोगों का कन्फ्यूजन रहता है कि मेरा पासिंग मार्क्स में आया है कि नहीं, मैं फेल हूँ या पास हूँ या फिर प्रोमोटेड हूँ। तो यहाँ पे मैं आपको समझाने वाला हूँ कि आपका सब्सिडरी में कितना नंबर आना चाहिए पासिंग मार्क के लिए, ऑनर्स में कितना नंबर आना चाहिए पासिंग मार्क के लिए, टोटल के बारे में डिस्कस करेंगे। और प्रैक्टिकल में कितना नंबर आना चाहिए, जो कि प्रैक्टिकल का भी नंबर आता है, सब सब्सिडी में भी प्रैक्टिकल रहता है और, और ऑनर्स में भी प्रैक्टिकल रहता है। तो प्रैक्टिकल वाले के लिए कितना पासिंग मार्क चाहिए, नॉन प्रैक्टिकल वाले के लिए कितना पासिंग मार्क चाहिए, टोटल के बारे में डिस्कस करेंगे फ्रेंड। डिटेल में वीडियो होने वाली है, वीडियो को अंत तक देखिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा, ताकि जो भी मेरे द्वारा वीडियो अपलोड किया जाए आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए फिर वीडियो करते हैं स्टार्ट। आप किसी भी सेशन के है part 1 में कितना नंबर आपको आना चाहिए सो आप पास कर पाएंगे। यहाँ पे फर्स्ट डिवीजन के लिए कितना नंबर चाहिए सो आप पास कर पाएंगे। यहाँ पे टोटल के बारे में डिस्कस करेंगे फिर वीडियो का अंत तक बने रहिए। यहाँ पे कोई भी आपको ऐसा समझाने वाला नहीं है, मैं आपको पूरा बारीकी से समझाऊंगा, आप समझिएगा। यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने पूरा विषय लिख दिया है नीचे की तरफ, और यहाँ पे फुल मार्क्स है, और यहाँ पे पासिंग मार्क है, और यहाँ पे प्रैक्टिकल जो होते हैं उसमें प्रैक्टिकल कितने नंबर का होता है ऑनर्स में, सब्सिडरी में, यहाँ पे भी मैंने लिख डाला है। और यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहला बात करें ऑनर्स का, जो कि ऑनर्स पेपर दो पेपर होते हैं ऑनर्स में, यानी कि 200 मार्क्स का फुल मार्क्स हो जाते हैं, जो कि ऑनर्स में दो पेपर 200 मार्क्स का। इसमें आपका नॉन प्रैक्टिकल सब्जेक्ट की बात करें, अगर आपका प्रैक्टिकल सब्जेक्ट नहीं है ऑनर्स में तो यहाँ पे आपको 90 नंबर आना चाहिए दोनों पेपर मिलाकर, यानी कि 45 45 आप लाते हैं या फिर 45 से भी कम लाते हैं एक सब्जेक्ट में। मान लीजिए कि आप 35 लाए एक सब्जेक्ट में, एक सब्जेक्ट में आपने 55 लिया, तो यहाँ पे आप पास कर पाएंगे। यहाँ पे 90 नंबर आपको आना चाहिए कम से कम नॉन प्रैक्टिकल सब्जेक्ट वाले के लिए। और यहाँ पे प्रैक्टिकल सब्जेक्ट वाले के लिए बात करें, जो कि 50 नंबर का प्रैक्टिकल होता है प्रैक्टिकल सब्जेक्ट वाले के लिए, जो कि ऑनर्स में अगर आपका प्रैक्टिकल है तो यहाँ पे 50 नंबर का आपका प्रैक्टिकल होगा, और यहाँ पे आपको 67 नंबर आपको लाना होगा, जो कि प्रैक्टिकल वाले के लिए कम से कम यहाँ पे 67 नंबर पास करने के लिए यहाँ पे प्रैक्टिकल वाले के लिए लाना होगा, और यहाँ पे 50 नंबर का यहाँ पे प्रैक्टिकल हो जाएगा। तो यहाँ पे समझ गए कितना नंबर आपको लाना होगा पासिंग मार्क के लिए। अब बात करें फ्रेंड्स फर्स्ट डिवीजन के लिए कि ऑनर्स में आपको फर्स्ट डिवीजन लाने के लिए कितना नंबर आना चाहिए। यहाँ पे तो यहाँ पे फर्स्ट डिवीजन लाने के लिए ऑनर्स में आपको 120 नंबर दोनों मिलाकर, यानी कि दोनों पेपर मिलाकर 120 नंबर आने चाहिए, तभी आप फर्स्ट कर पाएंगे। तो यहाँ पे आप समझ गए फर्स्ट डिवीजन लाने के लिए ऑनर्स में आपको कम से कम दोनों पेपर में मिलाकर 120 नंबर होने चाहिए, तभी आप यहाँ पे फर्स्ट कर पाएंगे। आप प्रैक्टिकल वाले हो या फिर आप नॉन प्रैक्टिकल वाले हो, 120 नंबर आएगा तभी आप फर्स्ट कर पाएंगे। तो यहाँ पे आप समझ गए ऑनर्स का।
अब बात करें फ्रेंड्स दूसरा में सब्सिडरी का। सब्सिडरी में आपका दो पेपर होते हैं, एक पहला सब्सिडरी एक दूसरा सब्सिडरी। यहाँ पे हंड्रेड मार्क्स का यहाँ पे एग्जाम होते हैं और सब्सिडी टू में भी हंड्रेड मार्क्स का एग्जाम होते हैं, जो कि दोनों के लिए एप्लीकेबल सेम है। यहाँ पे देख सकते हैं नॉन प्रैक्टिकल सब्जेक्ट वाले के लिए, यानी कि जिनका सब्सिडी में प्रैक्टिकल नहीं है, यहाँ पे उनको तैंतीस नंबर कम से कम लाने होंगे तभी यहाँ पे पास कर पाएंगे। अगर आपका प्रैक्टिकल है सब्सिडरी में, अगर आपका सब्सिडरी में प्रैक्टिकल है तो यहाँ पे पच्चीस नंबर का आपका प्रैक्टिकल होने वाला है और यहाँ और यहाँ पे कम से कम तेईस नंबर लाने होंगे थ्योरी में, तभी आप यहाँ पे पास कर पाएंगे सब्सिडरी में। यहाँ तो यहाँ पे आप समझ गए सब्सिडरी में आपको प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है तो यहाँ पे कम से कम थ्योरी में आपको तेईस नंबर लाने होंगे और यहाँ पे पच्चीस नंबर का प्रैक्टिकल होगा, जो कि यहाँ पे आपको कम से कम दस नंबर यहाँ पे प्रैक्टिकल में से लाने होंगे, तो अभी यहाँ पे तैंतीस नंबर पूर जाएगा आपका और पास कर पाएंगे प्रैक्टिकल वाले। अगर जिनका प्रैक्टिकल नहीं है यहाँ पे उनको तैंतीस नंबर लाना होगा कम से कम, तभी आप यहाँ पे पास कर पाएंगे। अब बात करें फ्रेंड्स दूसरा में सब्सिडी की, जो कि सेम मैंने बताया, अगर आपका नॉन प्रैक्टिकल है कम से कम आपको तैंतीस नंबर आने चाहिए तब आप यहाँ पे पास कर पाएंगे। अगर आपका प्रैक्टिकल है सब्सिडी टू में भी तो यहाँ पे आपको प्रैक्टिकल पच्चीस नंबर का होगा और आपको मिनिमम आपको ट्वेंटी थ्री मार्क्स लाने होंगे पासिंग मार्क के लिए। और यहाँ पे आप अगर तेईस नंबर यहाँ पे लाए और यहाँ पे मान लीजिए कि आपका दस नंबर आ गया तो यहाँ पे तैंतीस नंबर आ गया तो आप यहाँ पे पास कर पाएंगे। यहाँ पे आप प्रैक्टिकल वाले समझ गए, नॉन प्रैक्टिकल वाले समझ गए। अब बात करें फ्रेंड्स कंपोजिशन की, जो कि कंपोजिशन का यहाँ पे देख सकते हैं, इसमें आपका प्रैक्टिकल नहीं होता है, जो कि यहाँ पे प्रैक्टिकल कोई भी नहीं होता है। यहाँ पे फुल मार्क्स हंड्रेड का होता है, जो कि इसमें भी आपको थर्टी थ्री नंबर कम से कम लाने होते हैं तभी आप यहाँ पे पास कर पाएंगे। तो यहाँ पे आप समझ गए फ्रेंड्स कि ऑनर्स में कितना नंबर लाने चाहिए, फर्स्ट डिवीजन के लिए कितना नंबर होना चाहिए, यहाँ पे सब्सिडी में कितना नंबर पासिंग मार्क के लिए होना चाहिए और यहाँ पे कंपोजिशन में सब्सिडी में कितना नंबर पासिंग के लिए होना चाहिए और यहाँ पे प्रैक्टिकल कितने नंबर का होता है, टोटल मैंने आपको डिस्कस किया। तो फ्रेंड्स ये थी अपडेट जो कि मैंने आपको बताने की कोशिश की। यहाँ पे बहुत ही महत्वपूर्ण बात करें फ्रेंड्स जो कि सब्सिडरी और कंपोजिशन का थर्ड पार्ट में मार्क्स जुड़ता है कि नहीं, तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पे बता दूँ आपको, सिर्फ ऑनर्स पेपर का यहाँ पे जितना मार्क्स लाएंगे, यहाँ पे सिर्फ थर्ड पार्ट में ऑनर्स का यहाँ पे पेपर जो होता है उसी का मार्क्स आपको थर्ड पार्ट में जुड़ता है, जो कि ये सब्सिडरी और कंपोजिशन का नहीं जुड़ता है। तो, तो यहाँ पे मैं आपसे उम्मीद करता हूँ कि आप बेहतर से बेहतर ऑनर्स में आप लिख के आए और ऑनर्स पेपर में आपका अच्छा से अच्छा मार्क्स हो तभी आपका रिजल्ट यहाँ पे अच्छा हो सकता है। तो यहाँ पे थर्ड पार्ट में आपका सिर्फ ऑनर्स पेपर जुड़ता है, जो कि ऑनर्स में अच्छा से अच्छा परफॉर्म करने का कोशिश करे। तो फ्रेंड्स ये थी अपडेट जो कि मैंने आपको बताने की कोशिश की। अपने फ्रेंडों में दबा कर शेयर कर दीजिए। आप किसी भी सेशन का हो, part 1 में इतना इतना आप लाएंगे तो यहाँ पे आप पास कर पाएंगे, इतना लाएंगे तो आप फर्स्ट डिवीजन कर पाएंगे। तो यहाँ पे आप समझ गए। तो फ्रेंड्स फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।